तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे किसी भी पाइप के erection या फिर hydro-test के प्रोग्रेस का मेजरमेंट किस प्रकार किया जाता है। इससे पहले वाले वीडियो में हमने देखा था कि किसी भी पाइप का जब हम fabrication करते हैं तो उसका मेजरमेंट हम इंच डाया में करते हैं। तो चलिए आज के वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो हमने कहा कि आज हम बात करेंगे पाइप के erection और hydro-test के प्रोग्रेस का मेजरमेंट किस प्रकार किया जाता है। तो किसी भी कंस्ट्रक्शन के प्रोजेक्ट में जब हम piping का erection करते हैं या फिर hydro-test करते हैं तो उसका मेजरमेंट हमेशा से इंच मीटर में किया जाता है। यानी कहने का मतलब यहाँ पर जितने मीटर के पाइप का erection या hydro-test किया जाएगा उसका इक्विवेलेंट इंच मीटर में प्रोग्रेस का मेजरमेंट किया जाता है। जैसे एक एग्जांपल के थ्रू हम समझते हैं, अगर हमारे पास आठ इंच का पाइप है जो कि दस मीटर लंबा है, यहाँ पर आठ इंच का मतलब जो पाइप का डाया है वो आठ इंच है और लंबाई उसकी दस मीटर है। तो इसका erection या जब हम hydro-test करेंगे तो इसका मेजरमेंट किस तरीके से करेंगे, तो इसका जो मेजरमेंट होगा वो टोटल अस्सी इंच मीटर होगा। यानी यहाँ पर मेजरमेंट निकालने के लिए हमें क्या करना होता है, किसी भी पाइप के डाया को पाइप की लंबाई से मल्टीप्लाई कर देते हैं। सपोज जैसे हमारे पास आठ इंच डाया का पाइप था और दस मीटर लंबा था, तो हमने उस पाइप के डाया को लंबाई से मल्टीप्लाई कर दिया तो हमारा मेजरमेंट निकल गया और वो जो मेजरमेंट होगा उसे हम इंच मीटर के यूनिट के रूप में रिप्रेजेंट करेंगे। एक और एग्जांपल से समझते हैं। जैसे हमारे पास बारह इंच का पाइप है जो कि आठ मीटर लंबा है, तो इसका मेजरमेंट जब हम करेंगे तो टोटल मेजरमेंट बारह इंटू एट होगा जो कि छियानवे इंच मीटर हो जाएगा। तो मेरे हिसाब से आपको ये मेजरमेंट समझ में आया होगा कि जब भी हम किसी भी पाइप का erection करते हैं या फिर hydro-test करते हैं तो उसका मेजरमेंट इंच मीटर में किया जाता है। अब आगे हम लोग सीखेंगे कि किसी भी यूनिट में जो piping हम इस्तेमाल करते हैं उसका मेजरमेंट किस तरीके से किया जाता है। होगा इसी तरीके से जैसे हमने पीछे समझा, fabrication का हमने समझा इंच डाया में, erection और hydro-test का समझा इंच मीटर में। करेंगे इसी प्रोसेस से, लेकिन हम थोड़ा सा देखेंगे कि और समझेंगे कि यूनिट piping क्या होता है। इसके बाद हम क्रॉस कंट्री piping के बारे में भी बात करेंगे।